आप इमेजिन कीजिए अगर कोई 10 साल पैसा नहीं बनाता है तो all said and done long term investing SIP आपका फ्रस्ट्रेशन लेवल क्या होगा? यहाँ लोगों से छः महीने कंट्रोल नहीं होता, market में पैसा नहीं बना और मैं पाँच साल दस साल पैसा नहीं बनने की बात कर रहा हूँ। तो SIP करने का सही framework क्या है? हाय इन्वेस्टर्स, मैं हूँ Kumar Saurabh. From last two three years मैं एक फुल टाइम इन्वेस्टर हूँ और मैं पिछले पंद्रह साल से market में फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस कर रहा हूँ। और एक क्वेश्चन जो सबसे पॉपुलर होता है और मुझे भी बहुत बार लोगों ने पूछा है, एक स्टॉक बताइए जो मैं अगले पाँच साल तक SIP करता रहूँ, दस साल तक SIP करता रहूँ, ऐसे दस स्टॉक बता दीजिए, या मैं दस साल SIP करके अपने बच्चों को दे दूँ, ऐसे स्टॉक बता दीजिए। इवन अगर आप यूट्यूब भी देखेंगे तो इस तरह के स्टॉक की ये दस स्टॉक पूरी लाइफ SIP कीजिए, सब काफ़ी पॉपुलर है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या हमेशा SIP करना चाहिए, क्या रियली ऐसे स्टॉक्स होते हैं? तो हम आज इसके बारे में जानेंगे कि क्या हमेशा SIP करना सही है और क्या ऐसे स्टॉक्स होते हैं, और हम एग्जाम्पल से भी लर्न करेंगे। तो अगर हम इस तरह के स्टॉक की बात करें जो मतलब पूरी लाइफ SIP करते रहें, तो यूजुअली जो हाई क्वालिटी ग्रोथ स्टॉक्स वो सब होते हैं वो हमारे दिमाग में आते हैं। तो अगर हम बात करें तो मे बी एक एशियन पेंट्स आ जाएगा, एच यू एल आ जाएगा, रिलायंस आ जाएगा, I T C आ जाएगा, H D F C bank आ जाएगा। लेकिन थोड़ा let us go in history और समझें कि रियली क्या SIP काम किया है या नहीं किया है। और मैं आपको बता दूं कि the best of the best quality stocks, उनका भी ऐसा टाइम था कि वो पाँच साल दस साल तक उन्होंने पैसा नहीं बनाया, और जिसने खरीदा, लमसम खरीदा, SIP खरीदा, आप इमेजिन कीजिए अगर कोई दस साल पैसा नहीं बनाता है तो all said and done long term investing SIP आपका फ्रस्ट्रेशन लेवल क्या होगा। यहाँ लोगों से छः महीने कंट्रोल नहीं होता, market में पैसा नहीं बना और मैं पाँच साल दस साल पैसा नहीं बनने की बात कर रहा हूँ। और ऐसा किसी भी स्टॉक के साथ हो सकता है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देता हूं। सबसे पहले अगर आप एच यू एल को देखते हैं, एच यू एल ने ऑलमोस्ट 2000 से लेके 2009, 8-9 साल तक अंडर परफॉर्म किया था। एच यू एल को 10 साल लग गए वो लेवल क्रॉस करने में। अगर हम अगला देखें 2008 पे आ जाएं, जब एच यू एल रिकवर कर गया, रिलायंस, रिलायंस में 2008 से 2016 अनदर 8 साल रिलायंस में पैसा नहीं बना। एक और स्टॉक देखते हैं, सो सिम्फनी। अगेन एक और चीज है कि हर जनरेशन में, हर डिकेड में, हर साल एक नई कंपनी, नई क्वालिटी स्टॉक बन जाती है, पॉपुलर हो जाती है। हम कहते हैं कि इसको पूरी लाइफ SIP करते रहना है, बट ऐसे भी स्टॉक है कि जो मतलब वो पूरे आउट ऑफ ट्रैक चले जाते हैं। एच यू एल, रिलायंस, ये सब तो फिर भी इसने कंटिन्यूसली पैसा बनाया।
सिम्फनी करके एक स्टॉक था जो काफी पॉपुलर हुआ था, क्वालिटी स्टॉक की इस तरह की कंपनी तो हम हमेशा ले सकते हैं, और यूजुअली ये सब पॉपुलैरिटी के पीक पे जाके खराब न्यूज आता है। सिम्फनी 2015 के बाद आज तक पैसा तो बना नहीं, 50% पैसा वाइप ऑफ हो गया पिछले 8 साल में। आप इमेजिन कीजिए कि अगर कोई इसमें SIP कर रहा हो थिंकिंग ये उतना अच्छा क्वालिटी स्टॉक था 2015। आईटीसी, आईटीसी इतना मिक्स स्टॉक रहा है कि कभी इस पे 2 साल पहले मीम बनते थे, अभी ये कभी फेवरेट बन गया है। तो आईटीसी की भी आप हिस्ट्री देखेंगे तो आईटीसी ने 2010 से 15 तो बहुत पैसा कमाया, बट 2015 16 से 20 आईटीसी में फिर 4 साल पैसा नहीं बना और इतना ऐसा खराब हालत था कि इतना आईटीसी स्टॉक का मीम बना। तो आईटीसी का भी 5 साल का अंडर परफॉर्मेंस रहा। 2019 में हर कोई कहता था कि सबसे कंसिस्टेंट त्रिवेदी स्टॉक एचडीएफसी लीजिए, इसमें कभी भी पैसा, हमेशा पैसा बनेगा, इसमें कभी पैसा नहीं डूब सकता। अभी क्या हो गया कि पिछले 4 साल से एचडीएफसी पैसा नहीं कमा रहा, तो जो मीम आईटीसी पे बन रहे थे आज के डेट में वो मीम एचडीएफसी पे बन रहे हैं। तो अगर आप 4 साल से SIP कर रहे हैं और आपका पैसा नहीं बना है तो इमेजिन कीजिए कि, कीजिए कि फ्रस्ट्रेशन लेवल क्या होगा। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या रियली ऐसे स्टॉक्स हैं जहां आदमी पूरे सालों साल SIP कर सकता है, और नहीं तो SIP करने का सही framework क्या है। तो मैं इस video में थोड़ा टेक्निकल और थोड़ा फंडामेंटल ब्लेंड करके ये बताऊंगा कि इसका framework आइडियली क्या होना चाहिए, जो ब्लाइंडली SIP करने से मेरे ख्याल से एक बेटर framework है। और मैं एग्जाम्पल के लिए, कॉन्सेप्ट के लिए आईटीसी जो काफी पॉपुलर रहा है, on the good side on the bad side, कभी मीम बना के कभी बिल्कुल खुशी से, उस स्टॉक को एज एग्जाम्पल लूंगा और हम आईटीसी की ऑलमोस्ट 20-25 साल की जर्नी से इसको सीखेंगे कि कब SIP करना आइडियल है, कब कॉशियसली करना चाहिए, कब बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और ये टेक्नो फंडा एनालिसिस है जहां हमें फंडामेंटल्स भी देखने हैं और टेक्निकल भी देखने हैं। तो ये जो आप चार्ट देख रहे हैं ये आईटीसी का 24 साल का चार्ट है, राइट फ्रॉम 2001। ये मंथली लेवल चार्ट है और ये जो डेटा है ये आईटीसी का प्राइस, मंथली प्राइस डेटा है। और आप देखेंगे 2001 से 4 का पीरियड था जब आईटीसी का स्टॉक अच्छा नहीं किया था, पूरा stock market India का अच्छा नहीं किया था। 2003 में एक बुल रन चालू हुआ जो 2008 तक गया और आईटीसी का भी स्टॉक 2003 से 7 बहुत अच्छा किया, बट 7 से 10 अच्छा नहीं किया। फिर 11 से 14 16 तक अच्छा बुल रन आया और फिर आईसी, आईटीसी का stock kind of range bound गया, यहाँ 200 से 300 गया बट उतना बड़ा मूवमेंट नहीं हुआ। देन 2017 से 2021-22 तक आईटीसी में पैसा नहीं बना और फिर 2 साल में बहुत अच्छा पैसा बना। तो ये तो हो गया कि आईटीसी का प्राइस डेटा।
जो आपको technical information, technical analysis, trend का एनालिसिस कब अप ट्रेंड में रहा तो green up line up trend है और रेड लाइन जो है वो डाउन ट्रेंड है या फिर साइडवे ट्रेंड है वो रहा, येलो साइडवे है। अब देखते हैं आईटीसी का फंडामेंटल वैल्यूएशन क्या था। और यूजुअली हम 20 को एक एवरेज आइडियल वैल्यूएशन मानते हैं, कंपनीज जो पंद्रह, दस पंद्रह परसेंट से ग्रो हो, हो रही होती है। तो let us से कि अगर हम एक फेयर रेंज मान लें, और ऑफकोर्स थोड़ा एफर्ट चाहिए समझने के लिए कि किस कंपनी का क्या वैल्यूएशन होना चाहिए, जो बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। बट आईटीसी का लेट से कि अगर आईटीसी 15% से ग्रो कर रही है, आप एक 20 का फेयर वैल्यूएशन मान लें, और मे बी 30 के साइड आप उसको ओवर वैल्यूड मान लें और थोड़ा नीचे आया तो उसको अंडर वैल्यूड मान लें। और आईटीसी का आप अर्निंग्स ग्रोथ भी देखें तो हर कंपनी के लिए क्या वैल्यूएशन है और क्या अर्निंग्स ग्रोथ है ये देखना जरूरी है। तो आप देखेंगे आईटीसी 2000 से ये, ये स्टॉक 20% 15% के अराउंड ग्रोथ दे रहा था और लास्ट कुछ सालों में इसका ग्रोथ आप देखेंगे कम भी हुआ है। तो आपको वैल्यूएशन और ग्रोथ का एक मोटा-मोटी एक आइडिया लेना है, और ये पूरा हिस्टोरिकल डेटा मैं दिखा रहा हूं उस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए। और जब भी आपका जो वैल्यूएशन है वो रेंज, अ, अट्रैक्टिव रेंज में है और आपका ग्रोथ भी अच्छा है, that means कि काफी अच्छा वैल्यू है स्टॉक में, स्टॉक अट्रैक्टिव भी है और ग्रोथ भी हो रहा है, जो हमेशा इतना इजीली नहीं मिलता अनटिल बेयर market हो। और अगर वैल्यूएशन बहुत कॉस्टली है और ग्रोथ भी नहीं है तो वो बहुत ही खराब सिचुएशन है, या फिर ग्रोथ स्लो डाउन हो रहा है क्योंकि वैल्यूएशन बहुत है तो market का एक्सपेक्टेशन है कि ग्रोथ भी बहुत होना चाहिए, लेकिन उल्टा हो रहा है, ग्रोथ स्लो डाउन हो रहा है, तो एक बहुत ही कॉशियस सिचुएशन।
अगर आप भी एक कॉन्फिडेंट इन्वेस्टर बनना चाहते हो और वॉरेन बफेट और राकेश झुनझुनवाला की तरह अपने पैसे को कंपाउंड करना चाहते हो तो आपको सही स्टॉक को सही प्राइस पे बाय करना आना चाहिए। इसी को इंपॉर्टेंस देते हुए हमने Kumar Saurabh, जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं, उनके साथ स्टॉक मार्केट वैल्यूएशंस पर एक कोर्स बनाया है, जहां हमने वैल्यूएशंस के हर एक फ्लो को डिटेल में समझाया है। सिर्फ यही नहीं, हमने बहुत सारे यूज केसेस भी डिस्कस किए हैं, along with giving you the right scanners and Excel sheets जो कि आपको डायरेक्टली हेल्प करेंगे टू आइडेंटिफाई स्टॉक्स जिनमें अच्छा रिटर्न देने का पोटेंशियल है। अगर आप ये वैल्यूएशंस के स्किल को सीखना चाहते हो तो आज ही इस कोर्स में एनरोल करें और हमारे साथ स्टॉक मार्केट वैल्यूएशन सीखिए। Now let's get back to the video.
तो अगर हम आईटीसी के चार्ट को देखते हैं तो आप देखिए 2003 एक ऐसा पीरियड था जहां वैल्यूएशन भी बहुत अट्रैक्टिव था, बिकॉज आईटीसी का जो पी था वो ऑलमोस्ट 10 के नीचे था, और ये जो लाइन है ये year over year EPS growth rate की लाइन है। इवन ये डिक्लाइन कर रही थी और मे बी शायद इसलिए साइडवे था, फिर भी आईटीसी ने 14-15% का ग्रोथ मेंटेन रखा। सो 14-15% से ग्रो करने वाला स्टॉक 10 के पी के नीचे था।
और जब बुल मार्केट आया तो फिर वो परफॉर्म करना शुरू किया और प्राइस भी बढ़ा और ग्रोथ वाइज भी आईटीसी अच्छा कर रही थी। कुछ कुछ साल तो आईटीसी ने 30-40 परसेंट का ग्रोथ किया और 30-40 परसेंट के ग्रोथ करने के कारण आईटीसी का पी बढ़ा, लेकिन 8-9 का पी बढ़ के 17-18 हुआ, जो फिर भी उतना ओवर वैल्यूड नहीं था और इसलिए बहुत अच्छा पैसा बना। फिर एक पीरियड आया जब 2007 आते आते आईटीसी का जो पी था वो 30 के ऊपर चला गया और जब वो 30 के ऊपर चला गया और ये जो हाई ग्रोथ फ़ेज़ था वो भी कम हो गया, फिर एक स्लो डाउन आया। अब देखिए यहाँ इसका ग्रोथ 15 परसेंट के नीचे चला गया, तो आपका पी 30 के ऊपर चला गया और आपका ग्रोथ 15 परसेंट के नीचे, उल्टा हो रहा है। पहले वहाँ पी नीचे था, ग्रोथ हाई था, बढ़ता गया, फिर धीरे धीरे पी बढ़ता गया हाई ग्रोथ के साथ। फिर एक फ़ेज़ आया कि हाई पी और ग्रोथ स्लो होने लगा। जब हाई पी के बाद ग्रोथ स्लो होने लगा, स्टॉक का भी रिटर्न देना बंद हो गया और ऑलमोस्ट आईटीसी दो तीन साल इस फ़ेज़ में फ्लैट रहा। वो फ्लैट रहने के कारण फिर धीरे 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 आपका पी वैल्यूएशन कॉन्ट्रैक्ट हुआ और फिर ये अट्रैक्टिव जोन में आने लगा, फिर ये 20 के नीचे आ गया। अब ये जो टाइम था यहाँ पी तो कम है लेकिन ग्रोथ भी नहीं है, ग्रोथ मिसिंग है। फिर दो तीन साल के बाद एक पीरियड आया कि फिर से वापस से आईटीसी में ग्रोथ आया और फिर ग्रोथ के साथ साथ प्राइस भी भागने लगा, पी भी भागने लगा। और ये जो 10 से 16 का 15 का पीरियड था काफी अच्छा पीरियड था जब आईटीसी में बहुत अच्छा ग्रोथ रहा और धीरे धीरे पी भी एक्सपैंड हुआ और प्राइस भी में भी मोमेंटम था, अप ट्रेंड था, चल रहा था। फिर इस पीरियड में आईटीसी का पी जब 16, 13, 14, 15, 16 आते आते ऑलमोस्ट इसका पी 35-40 के अराउंड चला गया था। और आप देखोगे ये जो 14 का पीरियड है इसके बाद धीरे धीरे इसका ग्रोथ स्लो डाउन होने लगा और 15 आते आते आपका ग्रोथ 10 परसेंट के नीचे चला गया। तो इस पीरियड में अगेन जब आप देखोगे स्टॉक हाई पी पे चला जाता है, यहाँ हाई पी पे चला गया, ऐसा नहीं है कि हाई पी आया और प्राइस मूव करना बंद कर दिया, अच्छा मोमेंटम रहता है, हाई पी पे भी रहता है, स्लो डाउन ग्रोथ में भी रहा, लेकिन धीरे धीरे एक साल लगा ये ग्रोथ फ्लैट हो गया। यहाँ से थोड़ा मूव आया लेकिन वो बहुत बड़ा मूव नहीं आया। और ये जो पीरियड था इस पीरियड में आईटीसी का ग्रोथ ऑलमोस्ट मिसिंग था। अगर आप ये टेन परसेंट लाइन मान लो तो ऑलमोस्ट 2016 से लेके 2019 तक आपका ग्रोथ 10 परसेंट के नीचे था। और मार्केट ग्रोथ के लिए पे करता है, ग्रोथ गायब होता है तो फिर स्टॉक साइडवे चला जाता है, अगर बहुत कॉस्टली है तो डाउन ट्रेंड चला जाता है। तो उस साइडवे लो ग्रोथ मार्केट में भी जो हल्का भी स्टॉक बढ़ा तो पी तुरंत भाग के आपको वापस से 40 आया और 40 पी पे लो ग्रोथ, उसके बाद आईटीसी में एक डाउन ट्रेंड आया और ये बड़ा स्टॉक भी तीन सौ रुपए से घट के ऑलमोस्ट 120 130 रुपए पे आ गया। उसके बाद आप देखेंगे कि जब 120 130 पे आया और लो ग्रोथ से ही आया, पी घटते घटते ये जो 35-40 का पी था ये पी वापस से ग्यारह बारह you know ग्यारह बारह के अराउंड आ गया, बारह तेरह के अराउंड आ गया। ऑफ कोर्स और भी रीजन थे, आईसी आईटीसी में सेलिंग हो रही थी, एफआईआई सेल कर रहे थे बिकॉज वो ईएसजी के कारण, सिगरेट स्टॉक के कारण जो भी था, बट वैल्यूएशन भी एक रियलिटी है। और जब वैल्यूएशन इतना अट्रैक्टिव हो गया बारह तेरह कि मे बी कुछ लोगों को लगा होगा कि इवन मतलब दो परसेंट, चार परसेंट से ही ग्रो करेगा करेगा, लेकिन वापस से आईटीसी में फिर से ग्रोथ आना शुरू हुआ और आप देखेंगे कि वापस से आईटीसी ने 10-15 परसेंट का ईपीएस ग्रोथ रेट यहाँ देना शुरू किया। इनफैक्ट यहाँ 15 परसेंट का ईपीएस ग्रोथ था और फिर से आईटीसी में एक अप ट्रेंड आया। तो क्रक्स ये है कि पैसे बनाने के लिए टेक्निकली अप ट्रेंड होना जरूरी है और अप ट्रेंड होने के लिए अच्छा वैल्यूएशन और अच्छा ग्रोथ होना जरूरी है। जब वैल्यूएशन भी अच्छा हो और ग्रोथ भी हो तो पैसा इजीली बनता है, लेकिन जब वैल्यूएशन ओवर वैल्यूड हो और ग्रोथ हो फिर भी पैसा बन सकता है। लेकिन अगर ग्रोथ भी नहीं है और वैल्यूएशन भी हाई है तब तो प्राइस का बढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम जो ब्लाइंडली SIP करते हैं उसको हम थोड़ा सा इंटेलिजेंटली कर सकते हैं, जो मैं दिखा रहा हूं। और जो आप स्टेज एनालिसिस में टेक्निकली भी जानते हो कि जब एक स्टॉक अप ट्रेंड में होता है, आ, काफी करेक्शन और कंसोलिडेशन के बाद उसको स्टेज टू कहते हैं, और जब स्टॉक डाउन ट्रेंड में होता है स्टेज फोर कहते हैं। और मैक्सिमम लोग जब डाउन ट्रेंड में आता है हाई ग्रोथ के बाद, लोग तब एवरेज डाउन करने लगते हैं और टेक्निकली भी कहते हैं एवरेज डाउन मत कीजिए। मैं आपको ये टेक्नो फंडा के थ्रू भी समझाना चाहता हूं कि क्यों ये सही है और क्यों सही नहीं है। तो आपका जो बेस्ट सिनेरियो है वो क्या है? Up trend with good growth and fair to attractive valuation. क्योंकि अप ट्रेंड में आपको टेक्निकली मोमेंटम मिल रहा है और अट्रैक्टिव वैल्यूएशन और गुड ग्रोथ में आपको वैल्यू मिल रहा है। तो जब आपको वैल्यू और मोमेंटम दोनों का जब कॉम्बिनेशन मिलता है तो सबसे बड़ा पैसा वहां बनता है। तो ये तो बेस्ट टाइम होता है SIP करने के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, जब आपको एक अप ट्रेंड मिल रहा है और गुड ग्रोथ मिल रहा है और फेयर टू अट्रैक्टिव वैल्यूएशन मिल रहा है। क्योंकि ग्रोथ भी हो रहा है तो ग्रोथ इतना अच्छा हो रहा है कि प्राइस बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी आपका वैल्यूएशन कॉस्टली नहीं हुआ है। तो this is like the best time to do SIP. दूसरा सिचुएशन क्या होता है कि अप ट्रेंड अभी भी है चार्ट में, बट वैल्यूएशन हाई हो गया है, ग्रोथ स्लो डाउन हो रहा है या ग्रोथ धीरे धीरे मिसिंग हो रहा है। सी यहाँ पे आपका प्राइस भाग रहा है बट आपका स्टॉक जो है वो कॉस्टली होता जा रहा है। वो जब तक लिक्विडिटी है market में तब तक वो चलेगा। The moment it reaches to a stage जहां कोई बड़ा इन्वेस्टर सोच रहा है कि इस ग्रोथ पे ये वैल्यूएशन मैं नहीं दूंगा और उसने शेयर डंप करने शुरू किए, वो डिस्ट्रीब्यूशन से करेगा तो प्राइस साइडवे चला जाएगा, वो डंप करेगा तो प्राइस डाउन ट्रेंड चला जाएगा। तो उससे पहले का जो अप ट्रेंड होता है, जो लेट स्टेज टू या स्टेज थ्री कहते हैं, वो काफी डेंजरस होता है और बहुत लोग वहां पे एंटर करते हैं एक्साइटेड हो कि, कि इस स्टॉक में मैं लाइफ टाइम SIP करूंगा, और वो फिर फंस जाते हैं। तो बहुत बार वो जो चार साल पांच साल पीरियड का जो अंडर परफॉर्मेंस हुआ है वो ऐसे पीरियड में हुआ है। इस पीरियड में बच के रहना है। अगर आपको पैसा बनाना भी है तो आप ये समझ लीजिए मेंटली कि यहाँ पे वैल्यू नहीं है, यहाँ सिर्फ मोमेंटम है। तो आप अगर SIP कर भी रहे हैं तो उसको आप ट्रेड SIP समझिए, उसको लॉन्ग टर्म SIP नहीं समझिए। और जैसे ही आपका टेक्निकल स्टॉप लॉस हिट होता है आपको वहां से निकल जाना होगा, क्योंकि आप वैल्यू पे पैसा नहीं बना रहे हैं, आप मोमेंटम पे पैसा बना रहे हैं, बहुत ही हाई वैल्यूएशन पे पैसा बना रहे हैं।
तो उसको ट्रेड माइंडसेट से लेना है। आप अलग अकाउंट बना लीजिए, एक investing का अलग अकाउंट रखिए, ट्रेड का अलग अकाउंट रखिए, बिकॉज ये जो आप कर रहे हैं इसमें आपको स्टॉप लॉस लेके चलना होगा। ये कंड्यूसिव इन्वायरमेंट नहीं है, यहाँ आप वैल्यू पे पैसा नहीं बना रहे। एक सिचुएशन फिर क्या होगी कि अप ट्रेंड खत्म हो गया, अब साइडवे में चला गया, अब साइडवे में गया है लेकिन अभी भी वैल्यूएशन हाई है, तो इसीलिए स्टॉक्स प्राइस करेक्शन में जाते हैं, इसीलिए स्टॉक्स टाइम करेक्शन में जाते हैं। तो बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं जो प्राइस वाइज उतना करेक्ट नहीं करें, बट वो टाइम वाइज बहुत करेक्ट करते हैं। और स्पेशली क्वालिटी स्टॉक्स में क्या होता है कि प्राइस करेक्शन 20, 25, 30% हो जाए, टाइम करेक्शन बहुत लंबा होता है। तो इसीलिए एच यू एल टाइप के स्टॉक 8-8 साल टाइम करेक्शन में रहते हैं। अभी हम देख रहे हैं कि एच डी एफ सी का क्या हाल है, एशियन पेंट्स में भी वो भी उस फेज में जा रहा है और अब इतना हाई कंपटीशन आ रहा है। तो जब आप साइडवे ट्रेंड market में स्टॉक के लिए, जब स्टॉक साइडवे ट्रेंड कर रहा है हाई वैल्यूएशन पे, आपको वेट करना होगा वैल्यूएशन कूल ऑफ का, क्योंकि अगर वो 5-6 साल रह गया और आप SIP किए तो जो फ्रस्ट्रेशन होता है ना, उस फ्रस्ट्रेशन में लोग स्टॉक जब भागना शुरू करता है सबसे पहले बेच देते हैं और 4 साल मेहनत करके भी पैसा नहीं बनता। तो ये बहुत फैशनेबल है बोलना कि स्टॉक में मैं पूरी लाइफ, you know SIP करूंगा, बट आपके पास best of the best stock के एग्जाम्पल पड़े हुए हैं एंड आप जानते हैं कि 5 साल का उतना पेशेंस लोगों के पास, बहुत लोगों के पास नहीं होता। और जब स्टॉक हाईली ओवर वैल्यूड है अपने हिसाब से, अर्निंग के हिसाब से, वैल्यूएशन के हिसाब से, और आपका चार्ट भी साइडवे ट्रेंड में है, चार्ट में भी मोमेंटम नहीं है, तो उस समय क्यों पैसे जलाने। तो that is the time when you have to wait for you know valuation to cool off and then you do SIP. फिर एक पीरियड आता है कि अभी भी स्टॉक साइडवे में है बट वैल्यूएशन कूल ऑफ होके अट्रैक्टिव हो गया, जैसे यहाँ आईटीसी में हुआ, वैल्यूएशन यहाँ साइडवे में गया बट बहुत हाई वैल्यूएशन था और ग्रोथ लो हो चुका था, लेकिन यहाँ पे वैल्यूएशन धीरे धीरे कूल ऑफ हो गया, ग्रोथ भी लो है। अब यहाँ दो चीजें हैं, अगर आपको बहुत ही कॉन्फिडेंस है कि इसमें ग्रोथ ट्रिगर आने वाला है तब आप अपना SIP चालू कर दीजिए और उसके लिए अपना रिसर्च कीजिए जो भी करना है। बट अगर आपको कोई कॉन्फिडेंस नहीं है कि ग्रोथ नहीं आने वाला है, तो मेरा तो अजम्पशन है जब आप कह रहे हैं कि ये लाइफ टाइम स्टॉक है तो लाइफ टाइम स्टॉक में तो कन्विक्शन होना ही चाहिए कि ग्रोथ आएगा। ग्रोथ गया तो फिर स्टॉक नहीं चलता, ग्रोथ साइक्लिक हो सकता है। तो कब आएगा अगर आपको उसका ट्रिगर है पता है तो आप SIP शुरू कर दीजिए, बट उतना कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप ग्रोथ आने का वेट कीजिए और हल्का सा ग्रोथ आता है, या फिर अगर चार्ट पे पहले अप ट्रेंड आता है तो maybe you can play either of the two, but कुछ तो आना चाहिए। तो या तो आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन हो कि अगले 3-6 महीने में वापस ग्रोथ आ जाएगा एंड वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो चुका है, आप SIP शुरू कर दीजिए, या फिर चार्ट अगर ऊपर जा रहा है तो maybe for the timing आप अभी भी उसको मतलब investing मत मानिए, आप ट्रेड ही मानिए, आप उसको ट्रेड पोर्टफोलियो में लीजिए और लेके रख लीजिए, और फिर ग्रोथ आ जाता है और आपका वैल्यूएशन फिर भी अट्रैक्टिव है तो आप कंटिन्यू कीजिए। सो साइडवे market में थोड़ा कॉशियस रह के जो पहला साइडवे बनता है हाई वैल्यूएशन के बाद उसको अवॉइड करना है अगर कंपनी हाई वैल्यूएशन पे। जो latter part of sideway market है जहां या तो वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो जाए और ग्रोथ मिसिंग है, या फिर वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो जाए ग्रोथ मिसिंग है और चार्ट धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है, आप वापस से SIP शुरू कर सकते हैं।
तीसरा जो पार्ट होता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जहाँ बिल्कुल नहीं करना चाहिए SIP, और सबसे ज्यादा लोग वहीं लमसम बाई करते हैं, एवरेज डाउन करते हैं, सब कुछ करते हैं डाउन ट्रेंड में। और डाउन ट्रेंड में जब हाई वैल्यूएशन से स्टॉक डाउन ट्रेंड में जा रहा है बिकॉज उसका ग्रोथ खत्म हो चुका है। जैसे आप देखिए ये जो पीरियड था SIP का, ये जो पीरियड था आईटीसी का, ये 40 पी, और यहाँ पे भी देखिए 40 पी के बाद ग्रोथ आपका 8% का है, स्टॉक 40 पी पे है और स्टॉक धीरे-धीरे डाउन ट्रेंड में जा रहा है। मैक्सिमम लोग यहाँ पे बहुत सारा पैसा लगा देते हैं और फिर बहुत लंबा time correction, drawdown, price drawdown झेलते हैं।
अगर आप भी एक कॉन्फिडेंट इन्वेस्टर बनना चाहते हो और वॉरेन बफेट और राकेश झुनझुनवाला की तरह अपने पैसे को कंपाउंड करना चाहते हो तो आपको सही स्टॉक को सही प्राइस पे बाय करना आना चाहिए। इसी को इंपॉर्टेंस देते हुए हमने Kumar Saurabh, जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं, उनके साथ स्टॉक मार्केट वैल्यूएशंस पर एक कोर्स बनाया है, जहां हमने वैल्यूएशंस के हर एक फ्लो को डिटेल में समझाया है। सिर्फ यही नहीं, हमने बहुत सारे यूज केसेस भी डिस्कस किए हैं, along with giving you the right scanners and Excel sheets, जो कि आपको डायरेक्टली हेल्प करेंगे टू आइडेंटिफाई स्टॉक्स जिनमें अच्छा रिटर्न देने का पोटेंशियल है। अगर आप ये वैल्यूएशंस के स्किल को सीखना चाहते हो तो आज ही इस कोर्स में एनरोल करें और हमारे साथ स्टॉक मार्केट वैल्यूएशन सीखिए। Now let's get back to the video.
So down trend starting with high valuation versus the growth, मेरे ख्याल से यहाँ ना investing SIP करना चाहिए ना ट्रेड करना चाहिए, बिकॉज डाउन लॉन्ग की बात कर रहा हूं। हाई, हाई प्राइस मूवमेंट के बाद, हाई वैल्यूएशन के बाद जो चार्ट डाउन ट्रेंड में जा रहा है वहाँ अगर आप invest करने जाएँगे तो पैसा जलेगा, और ट्रेड करने का तो सवाल ही नहीं होता लॉन्ग में, बिकॉज स्टॉक डाउन ट्रेंड में है। तो ये फेज अवॉइड करना चाहिए। And down trend with flat और अट्रैक्टिव वैल्यूएशन बट मिसिंग ग्रोथ, जैसे आप यहाँ देखिए, यहाँ डाउन ट्रेंड हो रहा है, वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो गया है ऑलमोस्ट 10 का राउंड, बट यहाँ आप देखिए ग्रोथ भी नहीं है, ऑलमोस्ट जीरो का निगेटिव ग्रोथ भी था। तो again you have to wait for the right time, you have to see कि ग्रोथ आएगा कि नहीं आएगा। ये क्वालिटी जो होता है, क्वालिटी टेम्पररी होता है। बहुत सारे स्टॉक्स 20 साल में गायब हो जाते हैं, इंडस्ट्री डिसरप्ट हो जाती है। तो you have to really research कि ग्रोथ आएगा कि नहीं आएगा। And because it is FMCG and all these decisions are easy, but I am telling whatever stock come, जो क्वालिटी का इमेज बन जाता है। जैसे सिम्फनी का एग्जांपल मैंने इसीलिए दिया कि आपको सिम्फनी में देखना होगा कि ग्रोथ वापस आएगा भी कि नहीं आएगा, क्या ट्रिगर्स हैं, तो आप थोड़ा उस पर ध्यान दीजिए, सोचिए कि will growth come back और नॉट। और अगर ग्रोथ आता है तो फिर से जब वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हुआ है और आपको चांसेस लग रहे हैं ग्रोथ के, वो 6 महीने के बाद आए, 1 साल के बाद आए, आप SIP कीजिए, लेकिन पेशेंस रखिए क्योंकि उसमें मोमेंटम नहीं है तो इमीडिएटली पैसा नहीं बनने वाला। आपका कितना अच्छा है आपका एनालिसिस ये जानने के लिए you know वो उस पर डिपेंड करेगा कि आपने कितना अच्छा एनालिसिस किया है कि ग्रोथ छह महीने में आएगा या बारह महीने में आएगा। तो ये बेस्ट मार्केट है value plus momentum grow SIP के लिए। जब सिर्फ मोमेंटम हो, वैल्यू नहीं हो, आप फिर भी एसआई कीजिए, बट उसको SIP कीजिए, बट उसको आप ट्रेड समझ के SIP कीजिए विथ ए स्टॉप लॉस। जब आप अर्ली साइडवे मार्केट में घुस रहे हैं, रुक जाइए। लेट साइडवे मार्केट जब वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो जाता है और ग्रोथ है, फिर SIP शुरू कीजिए। Down trend market after a major bull run with very high valuation with falling growth rate, सब कुछ स्टॉप कीजिए। थोड़ा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, प्रॉफिट बुक कर लीजिए। अगेन नोबडी इज आस्किंग कि आप पूरा एग्जिट कीजिए, मे बी बीस परसेंट पच्चीस परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए। फिर जब वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो जाए, साइडवे में जाए, फिर से वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है और ग्रोथ वर्सेस वैल्यू में सेंस बन रहा है, आपको लग रहा है कि फिर से साइकिल आ सकता है, फिर से SIP शुरू कीजिए। जब आप ये करेंगे तो सबसे बड़ा जो लॉस जहां होता है, आप वो सब फेजेस अवॉइड कर पाएंगे। तो मेरा ये मानना है कि ब्लाइंडली किसी भी वैल्यूएशन पे SIP करने के बजाय, और ये जो मिसनोमर है कि कुछ स्टॉक्स होते हैं जो पूरी लाइफ दस साल बीस साल पैसे बनाते हैं, ऐसा नहीं है, उसमें बहुत गलतियां भी होती हैं। लोग कहते थे गिन के एचडीएफसी टाइप के दस बीस स्टॉक होते हैं और अब तो वहां पे भी पैसा नहीं बन रहा है। तो ये सब रियल एग्जाम्पल है कि best of the best stock में भी बहुत लंबे टाइम पैसा नहीं बन सकता और ओवर वैल्यूएशन उसका बहुत बड़ा रीजन होता है। और ये जो पूरा टेक्नो फंडा एक्सरसाइज है, वो एक्सरसाइज यही है कि आप वैल्यू और मोमेंटम दोनों को समझिए और जब दोनों का बेनिफिट मिले एग्रेसिवली SIP कीजिए, बट जब दोनों का बेनिफिट नहीं है, किसी एक का बेनिफिट है तो कॉशियसली कीजिए, जब दोनों नहीं है तब तो दूर रहिए। और आप अगर ये करेंगे तो आप बहुत बेटर कर पाएंगे rather than blindly you know most popular stocks में SIP करने के। तो I hope इस स्टॉक से, इस एग्जाम्पल से और इस वीडियो से आपका आइडिया लगा कि SIP कब कैसे करना चाहिए और कैसे टेक्नो फंडा, टेक्निकल और फंडामेंटल को ब्लेंड करना चाहिए। Thank you.